saathiyon namaskar, hamare channel Raman vidhyarthi main aapka bahut bahut swagat hai। पत्र लिखना सीखें के आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि बैंक खाता बंद कराने के लिए बैंक मैनेजर को प्रार्थना पत्र कैसे लिखें। तो आइए शुरू करते हैं। लिखेंगे सेवा में श्रीमान शाखा प्रबंधक महोदय, शाखा प्रबंधक महोदय। अब बैंक का नाम लिखेंगे, जो भी आपका बैंक हो अपने बैंक का नाम लिखें। यहाँ पर हम लिखते हैं बैंक ऑफ बड़ौदा। जो भी आपका बैंक हो आप अपना बैंक लिखें और जो भी आपकी शाखा हो शाखा लिखें। यहाँ पर हम शाखा लिखते हैं इज्जत नगर बरेली। उदाहरण के लिए हमने लिख दिया है यहाँ पर इज्जत नगर बरेली शाखा। और आपकी जो शाखा हो शाखा का उल्लेख करें और आप किस प्रदेश के हैं आप प्रदेश का भी उल्लेख करें। आगे लिखेंगे विषय, यानी कि आज का हमारा यह पत्र किस विषय पर है। विषय है हमारा बैंक खाता बंद कराने के संबंध में, कराने के संबंध में। आगे लिखेंगे महोदय, सविनय निवेदन यह है कि, निवेदन यह है कि प्रार्थी आपके बैंक का, आपके बैंक का खाता धारक है। प्रार्थी का नाम, प्रार्थी का नाम, जो भी आपका नाम हो यहाँ पर अपना नाम लिखें। और जिसका खाता नंबर, जिसका खाता नंबर, जो भी आपका खाता नंबर हो यहाँ पर खाता नंबर लिखें है। प्रार्थी अपने, प्रार्थी अपने कुछ व्यक्तिगत कारणों की, व्यक्तिगत कारणों की वजह से अपना खाता, अपना खाता चलाने में असमर्थ है, असमर्थ है, जिस कारण प्रार्थी, अपना प्रार्थी अपना खाता बंद कराना चाहता है, खाता बंद कराना चाहता है। विराम लिख दें, नई लाइन से लिखें, अतः श्रीमान जी से निवेदन है, निवेदन है कि प्रार्थी का खाता बंद करने की कृपा करें। विराम लिख दें, नई लाइन से लिखें, आपकी महान कृपा होगी। विराम लिख दें और पत्र के आखिर में लिखें प्रार्थी यानी कि प्रार्थना करता, और प्रार्थी का नाम यहाँ पर लिखा जाएगा और खाता नंबर लिखा जाएगा और मोबाइल नंबर भी लिख दें और बाद में प्रार्थी अपने हस्ताक्षर यहाँ पर लिख दें, जो भी आप बैंक में हस्ताक्षर करते हैं वो। और उसके बाद में इस एप्लीकेशन के साथ बैंक की पासबुक की फ़ोटोकॉपी के साथ इस प्रार्थना पत्र को बैंक।